Hello guys, welcome back, this is Sakshi और आज हम बात करने वाले हैं 2017 में आई एक कनेडियन फिल्म pyewacket के बारे में, जिसे डायरेक्ट किया था एडम मैकडोनाल्ड ने। pyewacket ये एक चुड़ैल का नाम है और इस horror फिल्म में हम इसी के बारे में जानेंगे। फिल्म की कहानी की शुरुआत में हम सुन पाते हैं कि कोई जंगल में किसी रिचुअल को पूरा करने के लिए स्पेल कर रहा होता है। अब अगले दिन हम ली को उसके स्कूल में देखते हैं, जो कि अपने फ्रेंड और रोन की कार में अपने घर आती है। घर आने के बाद वो अपनी माँ मिसेस रेस के साथ डिनर करके सोने जाती है। रात में लियो जब अपनी माँ के कमरे में आती है तो उसे बहुत ज्यादा रोते हुए पाती है। तब हमें पता चलता है उनके हस्बैंड जो कि लियो के पिता हैं, उनकी मौत हो चुकी है। मिसेस रेस इस हादसे से अभी तक उभर नहीं पाई है, जिससे वो लियो और खुद पर भी ध्यान नहीं दे पाती, जिससे लियो ब्लैक मैजिक और उसके रिचुअल में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट लेने लगती है। उसके रूम में बहुत सारी ब्लैक मैजिक से रिलेटेड बुक्स और पोस्टर भरे पड़े थे और इन सबसे उसके दोस्त औरोन, रॉब और जेनिक भी इस ब्लैक मैजिक में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड थे। इवन वो सब स्कूल के बाद घंटों बैठकर ब्लैक मैजिक से रिलेटेड बातें और नोट्स भी बनाते थे। एक दिन उसके स्कूल में एक बहुत बड़े राइटर रोवन डेव, जो कि ब्लैक मैजिक के ऊपर बुक्स लिखते हैं, वो अपनी latest book black magic black river के प्रमोशन के लिए आए थे, जिनसे लियो अपनी बुक पर साइन करवा वहाँ से अपने दोस्तों के साथ चली जाती है। घर लेट आने पर उसकी माँ लेट से आने पर उस पर गुस्सा करके उसे बताती है कि वो इस घर को बेच रही है, क्योंकि वो जब तक इस घर में है तब तक वो अपने हस्बैंड को भुला नहीं पाएगी, जिस पर लियो बहुत ही ज्यादा नाराज होकर अपने रूम में जाकर रोने लगती है। शायद वो इस घर में बिताए अपने पिता के साथ पलों को खोना नहीं चाहती थी, या शायद उसे उसके दोस्तों को खोने का डर था, क्योंकि अगर वो घर चेंज हुआ तो उसका स्कूल भी चेंज होगा। अगले दिन स्कूल से आने के बाद वो अपनी माँ के साथ उसका नया घर देखने जाती है, जो कि शहर से बाहर था, जिसके अगल बगल और कोई भी घर नहीं था। लियो की माँ उसे उदास देखकर उससे बोलती है कि इस साल वो अपने अभी के स्कूल में पढ़ सकती है, पर अगले साल वो स्कूल चेंज कर देंगे। अब कुछ दिनों बाद वो अपने नए घर में शिफ्ट हो जाते हैं और अब मिसेस रेज लियो को रोज स्कूल ड्रॉप करने और पिकअप करने लगी थी, जिससे लियो बहुत ज्यादा नाराज होती है, क्योंकि वो अपने दोस्तों के साथ वक्त नहीं बिता पा रही थी। जिससे घर आने पर दोनों में फिर से बहुत बड़ी बहस होती है और मिसेस लेस लियो के दोस्तों को भी भला बुरा बोलती है। अब लियो के ऊपर उसका गुस्सा इस कदर हावी हो जाता है कि वो सही और गलत की परवाह ना करते हुए अपने ब्लैक मैजिक की बुक खोलकर उसमें से एक रिचुअल को अपने पेज पर लिखने के बाद अपनी माँ के हेयर ब्रश से उनकी बाल, एक कटोरी दूध, चाकू और एक लाल धागा सब सामान लेकर वो जंगल में आती है, जहाँ वो पांच पेड़ों के बीच एक पेड़ पर तीन बार एक पत्थर से मारकर उन पेड़ों को लाल धागे से बांधने के बाद पेड़ों के बीच में एक सैनेटिक सिंबल बनाकर pyewacket चुड़ैल का नाम लेती है और उसे बुलाने के बाद दूध में कुछ चीजें डालती है और अपना हाथ काट के उसमें खून मिलाती है। फिर उसे गाड़ कर उसमें अपनी माँ के बाल और वो दूध डालकर उसे वापस से भर देती है। फिर वो पत्थर उठाकर वापस उसी पेड़ पर तीन बार मारती है। मतलब उसने अपनी माँ पर ब्लैक मैजिक कर दिया। अब पता नहीं उसने कौन सा नशा किया था कि वो अपनी सगी माँ पर ही काला जादू करने लगी और एक चुड़ैल pyewacket को अपनी माँ को मारने के लिए बुलाया। अब इन सब में रात होने के साथ उसके हाथ से खून भी आ रहा था, तो वो अपने घर आते टाइम पीछे पलटकर उस जगह की ओर देखती है तो उसे लगता है कि वहाँ कोई है और वो भागकर घर में आकर फ्रेश होने के बाद जब वो डिनर के लिए सैलेड काट रही थी तब उसके हाथ से खून निकल जाता है और उस सैलेड में गिरता है, जिस पर उसकी माँ उससे अपने बिहेवियर के लिए माफी मांगकर उसके कटे हाथ पर मरहम पट्टी करती है। अब लियो अपनी माँ की ममता देखकर शौक थी और वो समझ पाती है कि उनका खराब बिहेवियर बस उसके पिता की मौत के सदमे से है। अब अगली सुबह उठने के बाद लियो जब अपने कमरे से नीचे आती है तो उसे मेन गेट के पास मिट्टी गिरी हुई मिलती है और ऐसा लगता है कि कोई जंगल से उसके घर में आया है। इसीलिए वो डर कर कि उसकी माँ मिट्टी को देख के वो उससे पहले मिट्टी को जल्दी से साफ कर देती है। दोनों टाउन में जाते हैं जहाँ पर मिसेस रेस को एक टॉय शॉप में जॉब मिल जाती है, जिससे वो दोनों बहुत खुश थे और हम देख पाते हैं कि मिसेस रेस का बिहेवियर अब लियो के लिए बहुत अच्छा हो गया है, जिससे लियो को भी अपने किए गए काम पर अफसोस हो रहा था। अब कार से घर लौटते टाइम वो बहुत भयानक रोड एक्सीडेंट होने से बचते हैं। घर पर पहुंचने के बाद लियो की माँ उससे माफी मांगती है और अब जितना भी वो माफी मांग रही थी उतना लियो खुद को गिल्टी महसूस करने लगी थी। रात में लियो को अपने कमरे के ऊपर वाले स्टोर रूम से कुछ आवाजों के साथ तीन बार पत्थर मारने की आवाज आती है, जैसे उसने रिचुअल के टाइम पेड़ पर मार कर किया था। अब वो समझ जाती है कि उसका रिचुअल काम करने लगा है, जिससे वो डर के मारे भागकर अपनी माँ के पास जाकर उनके साथ स्टोर रूम में जाती है, जहाँ उन्हें कुछ भी नहीं मिलता। रात में सोते वक्त एक साया दीवार से उतर लियो के बेड के पास आता है और हम समझ पाते हैं कि वो चुड़ैल अब घर में आ चुकी है। सुबह जब लियो की आँख खुलती है तो वो खुद को उस जंगल में पाती है। वो डर कर घर की ओर भागकर खुद को साफ करने के बाद अपने दोस्तों को जो भी उसने किया है और जो उसके साथ हो रहा है वो सब उन्हें सच सच बता देती है, जिस पर रॉब लियो पर गुस्सा करके बोलता है कि वो अपनी माँ के साथ ऐसा कैसे कर सकती है। पर जैनी को ये सब बहुत कूल लग रहा था, इसलिए वो पैरानॉर्मल एक्टिविटी को फील करने लियो के साथ उसके घर जाने का फैसला करती है। लियो की माँ भी उसे अपने साथ घर ले जाती है। घर आने के बाद दोनों डिनर के बाद मिसेस रेस के घर के कामों में मदद करने के बाद सिगरेट पीने बाहर जाते हैं। जैनिक लियो से उसे उस जगह के बारे में पूछती है जहां उसने रिचुअल किया था। अब दोनों उस जगह पर पहुंच जाते हैं और जैनी अपने फोन में उस जगह को रिकॉर्ड करने लगती है। तभी जैनी अचानक एक जगह पर खड़ी होकर एक टक लियो को देखने लगती है, जिसकी वजह से लियो डर कर जैनी को ऐसा करने से मना करती है। अब जैनी जंगल के और अंदर जाने लगती है, जिसे लियो आवाज लगाकर उससे रुकने को बोलती है, पर जैनी लियो को बोलती है कि वो बस मजाक कर रही थी और उससे मजे ले रही थी। अब दोनों घर आकर सो जाते हैं, जहां हम फिर उस साये को जैनी के पास आते देखते हैं। सुबह मिसेस रेस लियो को उठाकर उससे जैनी के बारे में पूछती है क्योंकि वो घर में नहीं थी। अब दोनों माँ बेटी जेनी को ढूंढते हैं तो वो उन्हें कार में मिलती है, जहां जेनी उन्हें उसे घर ले जाने के लिए बोल रही थी। हम देख पाते हैं कि जेनी बहुत ही ज्यादा डरी हुई है अब वो उन्हें बार बार उसे घर छोड़ने के लिए बोल रही थी, जिस पर वो दोनों उसे उसके घर छोड़ने जाते हैं। लियो समझ नहीं पाती है कि वो पिछली रात को जेनी ने ऐसा क्या देख लिया कि उसकी हालत इतनी ज्यादा खराब हो गई है। अब जेनी स्कूल भी नहीं आ रही होती है, जिस पर लियो उसे मैसेज करती है, जिसका रिप्लाई उसे नहीं आता। अब लियो जेनी के पेरेंट्स से बात करती है तो उसे पता चलता है कि उनके घर से आने के बाद जेनी ने खुद को अपने रूम में लॉक कर रखा है और उसकी हालत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इतना सब कुछ होने के बाद लियो उस पैरानॉर्मल बुक राइटर से बात करने के लिए उनके साथ एक अपॉइंटमेंट बुक करती है, जिसमें डेव उसे वीडियो कॉल पर समझाते हैं कि pyewacket जैसी चुड़ैल बहुत ही ज्यादा मैनिपुलेटिव होती है। तुम ऐसा समझो कि एक नदी हमारी दुनिया और उनकी दुनिया को अलग रखती है। अब जब तुमने वो रिचुअल किया तो तुमने एक ब्रिज का काम किया, जिससे अब pyewacket हमारी दुनिया में आ गई है और उसे रोकने के लिए उसे उस रिचुअल को दोबारा रिवर्स में करना होगा, वो भी माफी मांगते हुए। डेव उसे उसकी आंखों पर विश्वास ना करने की सलाह भी देता है, क्योंकि वो चुड़ैल बहुत ही ज्यादा मैनिपुलेटिव है। अब जल्दी से घर आकर लियो अपनी माँ के बाल के साथ सारे रिचुअल के सामान लेकर जंगल में जाती है। जाते वक्त उसकी माँ उसे जोर जोर से आवाज लगाकर उसे बुला रही थी, पर उसे लगता है कि वो चुड़ैल है जो उसे जंगल में जाने से रोक रही है ताकि वो रिचुअल पूरा ना कर पाए। अब लियो रिचुअल की तैयारी करने में जुट जाती है। पेड़ों से धागा बांधने के टाइम उसे कुछ दूरी पर एक लाश दिखती है, जिसके करीब जाने पर उसके होश ही उड़ जाते हैं क्योंकि वो लाश उसकी माँ की थी। और मिसेस रेस की डेड बॉडी को देखकर हम समझ पाते हैं कि उनकी मौत तो बहुत पहले ही हो चुकी थी और अब आप भी समझ चुके होंगे कि वो इतने दिनों से किसके साथ रह रही है। ये सब देख रोते हुए लियो पुलिस को कॉल करके मदद के लिए बुलाती है, पर वो अपना लोकेशन नहीं बता पाती। अब पुलिस को उसकी लोकेशन को ट्रैक करने में टाइम लगेगा, इसलिए वो ओरोन को कॉल करके बुलाती है। कुछ टाइम बाद उसे ओरोन का मैसेज आता है कि वो उसके घर के बाहर आया है। लियो दौड़कर अपने घर के पास आती है तो वहाँ पर उसे कोई नहीं दिखता और जब वो दोबारा अपना मोबाइल चेक करती है तो ओरोन ने नहीं, उसने खुद वो मैसेज ओरोन को किया था। अब वो अपनी माँ को घर के अंदर देखकर डर जाती है और समझ जाती है कि वो उसकी माँ नहीं चुड़ैल है, क्योंकि उसकी माँ के बिहेवियर उसे चेंज नजर आने लगे थे। घर में आने के बाद लियो भाग कर खुद को कमरे में बंद कर लेती है। उसकी माँ उसे पहले नॉर्मली दरवाजा खोलने को बोलती है। लियो की दरवाजा ना खोलने पर उसकी माँ जोर जोर से चिल्लाने के साथ दरवाजा तोड़कर अंदर आती है। तो अब वो चुड़ैल अपने असली रूप में आ गई थी, जिसे देखकर लियो खिड़की से कूद कर घर के बाहर आकर पेड़ के पीछे छुप जाती है और वो चुड़ैल अपने दोनों हाथों और पैरों पर चलते हुए उसकी ओर आती है, जिससे डर कर लियो वापस अपने घर में जाकर स्टोर रूम में छुप जाती है। अब उसकी नॉर्मल हुई माँ स्टोर रूम का दरवाजा खोलकर लियो को शांत करने की कोशिश कर रही थी और उसे उसकी माँ अब कमरे में लाती है। अब लियो ये समझ तो जाती ही है कि जो बॉडी जंगल में थी वो उसकी माँ की थी और ये चुड़ैल है, इस वजह से वो कार में से फ्यूल निकाल कर अपनी माँ के रूम में जाती है और उन पर वो फ्यूल डालकर उनके मना करने के बावजूद भी उन्हें जिंदा जलाकर मार देती है। उसकी माँ के साथ पूरा घर भी जल जाता है और ओरोन जब वहाँ पर आता है तो लियो उसे घर के बाहर बेहोश मिलती है। अब सीन शिफ्ट होकर हमें हॉस्पिटल में लियो को दिखाया जाता है, जहाँ पर डिटेक्टिव उसे बताता है कि डेड बॉडी उन्हें जंगल में नहीं उसके घर पर ही मिली है, वो भी बहुत ही जली हुई हालत में। और ये सुनकर लियो को उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा झटका लगता है, मतलब जो बॉडी उसने जंगल में देखी थी वो सच नहीं था। और अब हम यहाँ पर ये देख सकते हैं कि लियो ने अपने गुस्से की वजह से क्या खोया है, इसलिए हमें अपने पेरेंट्स की बातों और उनके बिहेवियर को भी समझना चाहिए। सिर्फ हम उनकी जिम्मेदारी नहीं, वो भी हमारी जिम्मेदारी है। सो गाइस, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा और यहाँ पर 4000 का लाइक टारगेट है जिसे प्लीज पूरा कर दीजिएगा और अच्छे अच्छे कमेंट्स कीजिएगा जिससे मुझे पता चल सके कि वीडियो को लास्ट तक किसने देखा है। और नेक्स्ट वीडियो में आपको शॉर्ट आउट जरूर मिलेगा। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and tata bye bye.